नमस्कार, मैं प्रिया, धड़ाधड़ तीस खबरों में आपका स्वागत है। चले जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड की तरफ से 2430 पदों पर निकाली गई तीन बड़ी भर्तियों के लिए आवेदन की प्रक्रिया 20 जनवरी से शुरू हो जाएगी। योग्य और इच्छुक उम्मीदवार UPPBPB dot G O V dot in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। यूपी पुलिस के रेडियो विभाग ने करीब 2500 वैकेंसी निकाली है। इनमें कर्मशाला कर्मचारी के 120, सहायक परिचालक असिस्टेंट ऑपरेटर के तेरह और प्रधान परिचालक प्रधान परिचालक हेड ऑपरेटर यांत्रिक के 936 पदों पर भर्ती होनी है। तीनों तरह के भर्ती के लिए आवेदन की प्रक्रिया 20 जनवरी 2022 से शुरू हो जाएगी। अर्पणा यादव के भाजपा में शामिल होने पर समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव की प्रतिक्रिया आ गई है। अखिलेश यादव ने कहा कि उन्हें इस बात की खुशी है कि समाजवादी पार्टी की विचारधारा का विस्तार हुआ है। उन्होंने ये भी कहा कि मुलायम सिंह यादव ने अर्पणा को काफी समझाने की कोशिश की थी। गोरखपुर की सदर सीट से विधानसभा चुनाव लड़ने जा रहे सीएम योगी एक इतिहास दोहरा रहे हैं। वो दूसरे ऐसे सीएम होंगे जो गोरखपुर से चुनावी दावेदारी पेश कर रहे हैं। हालांकि इस इतिहास को दोहराते हुए उनके समर्थक और पार्टी के लोग कतई ये नहीं चाहेंगे कि वो इसी इतिहास के परिणाम को भी हासिल करें। भाजपा ने सीएम योगी आदित्यनाथ और डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य को चुनावी समर में उतारने का ऐलान कर दिया है। इसके बाद से ही भाजपा लगातार सपा पर हमला बोलते हुए सवाल पूछ रही है, आखिर अखिलेश यादव कहां से मैदान में उतरेंगे। इस बीच खबर है कि अखिलेश यादव दो सीटों से चुनाव में उतर सकते हैं। वो आजमगढ़ और मैनपुरी सीट से पर्चा दाखिल कर सकते हैं। सूत्रों का कहना है कि आजमगढ़ से चुनाव लड़कर एक तरफ पूर्वांचल में माहौल बनाने का काम करेंगे तो वहीं मैनपुरी से लड़कर वो सपा के पारंपरिक गढ़ को भी मजबूत बनाए रखना चाहेंगे। इंटेलिजेंस ब्यूरो ने 26 जनवरी पर आतंकी हमले का अलर्ट जारी कर दिया है। इस संबंध में दिल्ली पुलिस ने 9 पन्नों में जानकारी साझा की है। अलर्ट में बताया गया है कि आईएसआई के इशारे पर खालिस्तानी लिबरेशन फोर्स समेत कई संगठन भारत के बड़े नेताओं को टारगेट करने की साजिश रच रहे हैं। भारतीय नौसेना के मुंबई स्थित डॉकयार्ड और आईएनएस रणवीर में मंगलवार को एक धमाके से नौसेना के तीन कर्मी की जान चली गई और ग्यारह घायल हो गए हैं। नौसेना ने बताया है कि घायलों का इलाज मुंबई स्थित नेवी के अस्पताल में चल रहा है। नौसेना ने बयान जारी कर कहा है कि धमाका जहाज के आंतरिक कक्ष में हुआ। बताया गया है कि जहाज के चालक दल के सदस्य ने हालत पर तुरंत काबू पा लिया है। भारतीय नौसेना ने कहा कि कोई बड़ी सामग्री क्षति की रिपोर्ट नहीं है। भारत के कई राज्यों में कड़ाके की सर्दी पड़ रही है। इसी बीच भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने संकेत दिया है कि अभी ठंड का सितम और बढ़ेगा। इतना ही नहीं, कई इलाकों में बारिश का भी अनुमान लगाया गया है। विभाग ने मंगलवार को पूर्वानुमान लगाया है कि अगले 24 घंटे के दौरान दिन के तापमान में और कमी आने की संभावना है और उत्तर पश्चिमी भारत में इक्कीस से तेईस जनवरी के बीच बारिश हो सकती है। इस प्रकार कई इलाकों में ठंड का प्रकोप और बढ़ेगा। बीते चार दिनों में कोरोना वायरस के नए केस में जो कमी देखने को मिल रही थी वो फिर से खत्म हो गई है। बुधवार को आए बीते दिन एक दिन के आंकड़े में कोरोना के दो लाख तिरासी हजार नए केस सामने आए हैं। इसके साथ ही देश भर में कुल सक्रिय मामलों की संख्या बढ़कर अठारह लाख इकतीस हजार हो गई है। हालांकि राहत की बात यह है कि एक तरफ कोरोना के नए केस दो लाख बयासी हजार नौ सौ सत्तर मिले हैं, तो वहीं इस दौरान एक लाख अट्ठासी हजार से ज्यादा लोगों ने कोरोना को मात दी है। कोरोना के नए केस में जिस तेजी से इजाफा हो रहा है उसे माना जा रहा है कि अगले दो दिनों में आंकड़ा बीस लाख के पार हो जाएगा।
संयुक्त राष्ट्र में भारत ने पाकिस्तान को फिर से एक बार लताड़ा है। भारत ने मंगलवार को कहा कि उन्नीस सौ तिरानवे के मुंबई बम विस्फोटों के दोषियों को पाकिस्तान ने न केवल संरक्षण दिया, बल्कि उन्हें फाइव स्टार सर्विस भी दी थी। आपको बता दें कि मुंबई ब्लास्ट का दोषी डी कंपनी का प्रमुख दाऊद इब्राहिम के पाकिस्तान में छिपे होने की बात लगातार कही जा रही है। सुप्रीम कोर्ट पर कोरोना कहर बनकर टूट पड़ा है। देश की सर्वोच्च अदालत के 10 जज इसकी चपेट में आ गए हैं। आधिकारिक सूत्रों ने मंगलवार को कहा है कि महामारी के संक्रमण ने कामकाज को काफी प्रभावित किया है। उन्होंने ये भी कहा है कि कर्मचारियों के संक्रमित होने की दर 30 प्रतिशत के करीब पहुंच गई है। हल्के लक्षण वालों को होम आइसोलेशन में रखा गया है। चीफ जस्टिस पूरे मामले पर नजर बनाए हुए हैं। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन की वजह से दुनिया के कई देशों में दैनिक मामलों में काफी उछाल देखने को मिल रहा है। भारत में भी लगातार मामलों में इजाफा हो रहा है। इसके असर 26 जनवरी यानी कि गणतंत्र दिवस परेड पर भी होता दिख रहा है। पिछले साल की तरह इस साल भी मुख्य अतिथि के तौर पर किसी विदेशी नेता के बिना ही राजपथ पर परेड का आयोजन होगा। गणतंत्र दिवस समारोह में इस बार उत्तर प्रदेश समेत 12 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की झांकियां नजर आएंगी। उत्तर प्रदेश की झांकी इस दफा एक जिला एक उत्पाद और काशी विश्वनाथ धाम पर केंद्रित रहेगी, जबकि उत्तराखंड की झांकी में प्रगति के पथ पर अग्रसर राज्य को प्रदर्शित किया जाएगा। पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस महंगाई और किसानों के मुद्दे को प्रमुखता से उठाएगी। पार्टी किसानों की आय दोगुनी करने के मोदी सरकार के वादे, न्यूनतम समर्थन मूल्य, खाद के दाम और बेरोजगारी के मुद्दे को मीडिया के जरिए आम लोगों तक पहुंचाने वाली है। कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों के बीच कर्नाटक में महामारी के प्रोटोकॉल के पालन को लेकर नया विवाद खड़ा हो गया है। कोरोना से बचाव के लिए मास्क को अहम माना जा रहा है, लेकिन इसके उलट कर्नाटक के मंत्री उमेश कट्टी ने मास्क पहनने से इनकार कर दिया है। मास्क नहीं पहनने के बाद सवालों से बचने के लिए उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सहारा भी लिया। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने देवास एंट्रिक्स मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद कांग्रेस पार्टी पर निशाना साधा है। वित्त मंत्री ने मंगलवार को कहा कि यूपीए ने 2011 में यह सौदा रद्द कर दिया था, ये धोखाधड़ी का सौदा था। एंट्रिक्स सौदे की धोखाधड़ी से देवास बच नहीं पाए और इसलिए सरकार ने सभी अदालतों में लड़ाई लड़ी। कोरोना के चलते अंतर्राष्ट्रीय यात्री उड़ानों पर रोक फिलहाल बरकरार रहेगी। Director general of civil aviation ने यह फैसला लिया है। डीजीसीए ने देश और दुनिया में बढ़ते कोरोना के मामलों को देखते हुए अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों पर रोक को 28 फरवरी तक बढ़ा दिया है। डीजीसीए ने एक पत्र लिखकर इसकी जानकारी दी। पत्र में लिखा है कि प्राधिकरण ने भारत से आने जाने वाली अंतर्राष्ट्रीय वाणिज्यिक यात्री सेवाओं के निलंबन को अट्ठाईस फरवरी तक बढ़ा दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने कोविड मुआवजा न दिए जाने पर बिहार और आंध्र प्रदेश के मुख्य सचिवों को फटकार लगाई है। कोर्ट ने दोनों राज्यों के मुख्य सचिव को तलब किया है। कोर्ट ने मुख्य सचिव को आज दोपहर दो बजे तक वर्चुअल सुनवाई के जरिए पेश होने का आदेश दिया है। कोरोना वायरस के कारण जान गंवा चुके लोगों को परिजनों को अभी भी मुआवजा नहीं मिला है। इसी मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हो रही थी। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कहा है कि भारत में कोरोना वायरस की तीसरी लहर के बावजूद फुल लॉकडाउन लगाने की जरूरत नहीं है। संगठन ने कहा है कि भारत जैसे देश में कोरोना को फैलने से रोकने के लिए फुल लॉकडाउन और यात्राओं पर प्रतिबंध जैसे कदम नुकसान पहुंचा सकते हैं। संगठन ने लॉकडाउन का एक नया फॉर्मूला बताया है। संगठन ने कहा है कि भारत को तीसरी लहर से लड़ने के लिए रिस्क के हिसाब से बैन लगाने के लिए रणनीति बनानी चाहिए।
देश में कोरोना के खिलाफ टीकाकरण अभियान तेजी से चलाया जा रहा है। टीकाकरण अभियान के बीच अच्छी खबर आई है। देश में 50 फीसदी से ज्यादा किशोरों को वैक्सीन लगाई जा चुकी है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने इसकी जानकारी दी। मनसुख मंडाविया ने बताया कि देश में 15 से 18 साल की उम्र के 50 फीसदी से ज्यादा किशोरों को वैक्सीन की पहली खुराक दी जा चुकी है। मोदी कैबिनेट की आज अहम बैठक होने जा रही है। इस बैठक में पांच राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव पर चर्चा हो सकती है। साथ ही कोरोना संक्रमण को लेकर किए गए उपायों पर भी चर्चा हो सकती है। इसके अलावा आज आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति की भी अहम बैठक होने वाली है। ये बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए होगी। उच्च पदस्थ सूत्रों ने बताया है कि सीसीईए की बैठक सुबह दस बजे और केंद्रीय कैबिनेट की बैठक सुबह दस बजकर पांच मिनट पर होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बुधवार सुबह राष्ट्रीय आपदा प्रक्रिया बल के स्थापना दिवस पर टीम को बधाई दी है। प्रधानमंत्री ने ट्वीट किया कि कड़ी मेहनत एनडीआरएफ टीम को उनके स्थापना दिवस पर बधाई। इस मौके पर पीएम ने एनडीआरएफ बल की सराहना की और कहा कि कई बचाव और राहत उपायों में एनडीआरएफ बल लोगों की सेवा के लिए आगे रहे हैं। उन्होंने कहा कि चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों में एनडीआरएफ ने अपनी अहम भूमिका निभाई है। बहुचर्चित बाल विवाह निषेध संशोधन विधेयक 2021, जिसमें लड़कियों की शादी की उम्र 18 से बढ़ाकर 21 साल करने का प्रस्ताव दिया गया है, इस पर बुधवार को संसद की स्थायी समिति के साथ चर्चा होनी थी। जया जेटली की टीम के सदस्यों की तबीयत खराब होने के चलते इसे फिलहाल के लिए टाल दिया गया है। शिक्षा, महिला और बच्चों, युवा और खेल के लिए बनाई गई स्थायी समिति के अध्यक्ष विनय सहस्त्रबुद्धे ने एएनआई को बताया है कि बाल विवाह निषेध विधेयक 2021 पर बुधवार को चर्चा नहीं की जाएगी। एयर India की तरफ से अमेरिका और भारत के बीच विमान सेवा में बदलाव किया गया है। विमानन सेवा देने वाली एयर India ने ट्वीट कर इसकी जानकारी दी। दरअसल अमेरिका में बुधवार 19 जनवरी से 5G तकनीक लागू होने जा रहा है। इससे हजारों उड़ान प्रभावित हो सकती है। दुबई के अमीरात एयरलाइन ने भी मंगलवार को यह ऐलान कर दिया है कि अमेरिका के विभिन्न जगहों पर जाने वाली उड़ानों को निरस्त कर दिया गया है। बच्चों के लिए कोरोना वैक्सीन सुरक्षित है। पांच साल से अधिक उम्र वाले बच्चों को इस महामारी से बचाव के लिए वैक्सीन की खुराक दी जानी चाहिए। अमेरिका के संक्रामक रोग विशेषज्ञ और यूएस यूनिवर्सिटी ऑफ मैरीलैंड के डॉक्टर फहीम यूनस ने बच्चों के लिए वैक्सीन पर जोर दिया है। साथ ही चेतावनी देते हुए कहा है कि कोरोना की तीसरी लहर में बच्चे अधिक संक्रमित हो रहे हैं। कोरोना महामारी की तीसरी लहर में कुछ सुधार के संकेत मिलने लगे हैं। संक्रमण के नए मामलों में लगातार दूसरे दिन मंगलवार को गिरावट देखने को मिली। छह दिन बाद फिर से नए मामले ढाई लाख के नीचे रहे, लेकिन जो आज मामले आए हैं उसमें फिर से बढ़ोतरी देखने को मिली है। हालांकि ओमिक्रॉन के मामले बढ़कर नौ हजार के करीब पहुंच गए। वहीं आज दिल्ली में पिछले चौबीस घंटे के दौरान ग्यारह हजार छह सौ चौरासी नए मामले सामने आए हैं और अड़तीस लोगों की जान गई है। इस दौरान पॉजिटिविटी रेट बाईस दशमलव चार सात प्रतिशत रही। राष्ट्रीय राजधानी में कोरोना के सक्रिय मामले अठहत्तर हजार एक सौ बारह हैं। केंद्र सरकार ने कई राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में कोरोना जांच की संख्या में गिरावट का उल्लेख करते हुए सोमवार को उन्हें जांच बढ़ाने को कहा है ताकि महामारी के प्रसार पर प्रभावी ढंग से नजर रखी जा सके और तत्काल नागरिक केंद्रित कार्रवाई शुरू की जा सके। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय में अतिरिक्त सचिव आरती आहूजा ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को पत्र लिखकर उन्हें इस मसले पर ध्यान देने को कहा है।
सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को कहा कि विधानसभा में एक साल के लिए निलंबन का किसी उद्देश्य से जुड़ा होना चाहिए, इसके लिए कोई प्रबल कारण होना चाहिए जिसे सदस्य को अगले सत्र में भी शामिल होने की अनुमति न दी जाए। शीर्ष अदालत पीठासीन अधिकारी के साथ कथित दुर्व्यवहार करने के आरोप में महाराष्ट्र विधानसभा के एक साल के लिए निलंबित किए गए भारतीय जनता पार्टी के बारह विधायकों द्वारा दायर याचिकाओं पर सुनवाई कर रही थी। आम आदमी पार्टी ने पंजाब के बाद गोवा में भी विधानसभा चुनाव के लिए सीएम कैंडिडेट की घोषणा कर दी है। पार्टी ने गोवा में ये ज़िम्मेदारी अमित पालेकर को दी है। इस बात की घोषणा दिल्ली के मुख्यमंत्री और पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल ने की है। अमित पेशे से वकील है, लेकिन सोशल कामों में बहुत एक्टिव रहते हैं। यही कारण है कि गोवा के लोग उन्हें पसंद करते हैं। वो जरूरतमंद लोगों की मदद करते रहते हैं। इसके अलावा भ्रष्टाचार को भी लेकर कई बार आवाज़ उठा चुके हैं। ओबीसी राजनीतिक आरक्षण को लेकर आज सर्वोच्च न्यायालय में सुनवाई हो रही है। महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश सरकार द्वारा दायर की गई पुनर्विचार याचिका पर आज एक साथ सुनवाई हो रही है। इसके पहले सुप्रीम कोर्ट ने 15 दिसंबर 2021 को दिए गए अपने फैसले में ओबीसी वर्गों के लिए राजनीतिक आरक्षण रद्द कर दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने इन राज्यों को कहा था कि वो पहले ओबीसी वर्ग से जुड़े एम्पिरिकल डेटा को इकट्ठा करे, तब आरक्षण दे। आगामी विधानसभा चुनाव से पहले Congress left party, CPI, CPM और अन्य दल के रास्ते पर चल रही है। सोशल मीडिया पर डिजिटल अभियान के युग में सोनिया गांधी के नेतृत्व वाली कांग्रेस बुकलेट रिलीज पर भाजपा पर हमला बोलेगी। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक किसानों के मुद्दे पर पहली बुकलेट का अनावरण बुधवार को किया गया। पार्टी इसे पाँच राज्यों के कई केंद्रों पर रिलीज करने की योजना बना रही है। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, रणदीप सुरजेवाला, सचिन पायलट और राजीव शुक्ला जैसे वरिष्ठ नेताओं को लखनऊ, चंडीगढ़, वाराणसी और जलंधर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए कहा गया है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है सबा अहमद, मिस्टर बाबू, संजीव कुमार, एहसन एहसन, सरोज कुमार सोनी, शिवम कुमार, शंकर मुखिया, अमित कुमार, धनजी राम, पूर्णिमा कुमारी, भोपा भोला गुप्ता, अमित गुप्ता, जिते जितेंद्र ठाकुर, छोटू कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार कोविड 19 के बढ़ते संक्रमण के बीच दूसरे देश से अंतर्राष्ट्रीय विमान सेवा को रोकने का फैसला सही है या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।